इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स में कहता है customer X Y Z enters into a ten year contract with supplier ABC for the right to transport oil from India to Bangladesh through supplier ABC's pipeline. So basically क्या होता है कि ये जो ऑयल जो रिफाइनरी का बिजनेस होता है ना, ऑयल रिफाइनरी जहाँ पे समुद्र में ये जो ऑयल रिफाइनरीज जो है वो एस्टैब्लिश करी जाती है, तो सी रूट के थ्रू ही बड़ी बड़ी पाइपलाइंस होती है, है ना। वो सारी की सारी पाइपलाइंस के माध्यम से ये जो आपका ऑयल है वो ट्रांसपोर्ट किया जाता है। तो लेट्स से कि ये पाइपलाइन जो है वो किसी पर्टिकुलर कंपनी की है, है ना, और ये पाइपलाइन के माध्यम से ऑयल जो है वो ट्रांसपोर्ट किया जाता है, राइट। ये पाइपलाइन के माध्यम से आपका ऑयल जो है वो ट्रांसपोर्ट जो है वो किया जाता है, ठीक है। अब देखिएगा हो क्या रहा है कि the contract provides that customer XYZ will have the right to use of 95% of the pipeline's capacity throughout the term of the arrangement whether there is an identified assets. तो कहने का मतलब अब इस, इस पाइपलाइन की कोई कैपेसिटी होगी ट्रांसपोर्ट करने की, अब वो जो भी कैपेसिटी है इसकी, उस कैपेसिटी का 95% हमारा जो कस्टमर है वो यूज कर सकता है। तो क्या क्या हो गया, ये 95% हो गया। Substantially All, Substantially All आपका एक प्रकार से देखा जाए तो जरूरी नहीं कि 100% यूज आपको करने को मिले, सब्सटैंशियली क्लोज टू 100% हुआ तो भी काम चलेगा, या substantially all of the economic benefit अगर आप कंज्यूम कर पा रहे हो तो वो भी एक प्रकार से ये मान लिया जाएगा कि आप ही उस पर्टिकुलर चीज़ को यूज़ कर रहे हो। तो जरूरी नहीं कि एकदम 100% ही यूज आना चाहिए। तो लेट्स से कि इसकी जो भी कैपेसिटी होगी, राइट, उसको आप 100% पे स्टैंडर्ड करके और जो जितना आप यूज़ कर पा रहे हो, जो भी इसका मेजरमेंट मतलब इसका जो भी मेजरमेंट यूनिट होगा उसके हिसाब से देख लिया जाएगा कि आप 95% इसकी कैपेसिटी को यूज़ कर पा रहे हो, तो एक प्रकार से आपने ये पाइपलाइन जो है वो अपने प्रेस्क्राइब्ड पीरियड के लिए लीज पर ले ली है, ये मान लिया जाएगा। और डेफिनेटली इसको अपन आइडेंटिफाइड असेट्स मान लेंगे। इसको हम लोग क्या मान लेंगे, आइडेंटिफाइड असेट्स मान लेंगे अगर ऐसा हुआ है तो, ठीक है। फिर कहता है सिनेरियो नंबर बी में Assume the same facts in scenario A except that customer XYZ has the right to use 65% of the pipeline's capacity throughout the term of the arrangement, whether there is an identified assets. अब सर ये 95% और 65% क्या कहीं पे डिफाइंड है क्या? ये कहीं पे भी डिफाइंड नहीं है दोस्तों। नाउ Substantially All का मतलब होता है कि क्लोज टू 100%। अब 100% के क्लोज 95% तो है लेकिन 65% नहीं है। तो सर अब इसमें क्या परसेंटेज हमारा थ्रेशोल्ड या आ, मतलब बेंचमार्क रहना चाहिए? स्टैंडर्ड कहता है ये चीज़ें हम आपको नहीं बताएंगे, ये आपको अपने आप अपने जजमेंट के हिसाब से ही इस चीज़ को असेस करना पड़ेगा, राइट। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें स्टैंडर्ड जो है नहीं बताता है। तो अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है कि, uh, yes the capacity portion of the pipeline is an identified assets, first question का answer, while 95% of the pipeline's capacity is not physically distinct from the remaining capacity of the pipeline. तो देखा जाए तो कैपेसिटी की अगर अपन बात करें तो कैपेसिटी को अपन फिजिकली डिस्टिंक्शन के अंदर तो नहीं लेके आ सकते, क्योंकि इसकी जो भी टोटल 100% कैपेसिटी है वो 95 और 5 में फिजिकली डिस्टिंक्ट नहीं हो सकती, क्योंकि फिजिकल तो इसका स्ट्रक्चर यही है पाइपलाइन का, राइट। तो इसकी कैपेसिटी यानी इसके अंदर हमारा वाला ऑयल कितना भरा हुआ रहेगा और दूसरे पार्टी का ऑयल कितना रह सकता है, वो कह रहा है 95 और 5 है, तो यानी इतना पोर्शन हमारा हो सकता है और 5% अगले वाले का इसके अंदर स्टॉक हो सकता है, क्योंकि सप्लाई तो एक ही प्रकार का सामान किया जाएगा ना, सप्लाई थोड़ी ना दूसरा दूसरा अलग अलग नेचर के ऑयल सप्लाई नहीं किए जा सकते, वो नेचर एक ही रहेगा आपके जो भी ट्रांसपोर्ट जो आपको हो रहा है, इसका मटेरियल जो भी तेल जो है ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पे आपका ये कहना चाह रहा है स्टैंडर्ड कि कई बार कुछ चीज़ें फिजिकली डिस्टिंक्ट नहीं होती है, लेकिन ऐसी चीज़ों को आप कैसे इंटरप्रिटेट करके चले जिसमें आप ओवरऑल यूजर्स कैपेसिटी के बेसिस पे डिसीजन लेते हैं। तो वैसे ही देखिए यहाँ पे ये क्या कहना चाह रहा है कि it represents substantially all of the capacity of the entire pipeline and thereby provides customer XYZ with the right to obtain substantially all of the economic benefit from use of the pipeline. तो ये हो गया आपका फर्स्ट पार्ट का आंसर। नाउ अब सेकंड पार्ट में इन्होंने पूछ लिया 65% पे, तो इन्होंने आंसर दिया no the capacity portion of the pipeline is not an identified assets since 65% of the pipeline's capacity is less than substantially all of the capacity of the pipeline, customer XYZ does not have the right to obtain substantially all of the economic benefits from the use of the pipeline. So basically यहाँ पर, अ, ये 65% जो है ये इसको आप कैसे समझेंगे कि अगर ये 70 होता तो क्या होता, 75 होता तो क्या होता, 80 होता तो क्या होता, है ना। तो exactly where to draw the line in order to take the decision, that is what matter over here. So friends यहाँ पे ये जो परसेंटेज है, कौन से परसेंटेज में हमें डिसीजन लेना है, राइट, इसके रिगार्डिंग मैं आपको देखिए एक चीज़ दिखाता हूँ। अ, हाँ जी, तो देखिए ये कुछ, अ, बिग फोर्स के, अ, कुछ, अ, राइटअप्स आते रहते हैं। अ, जैसे कि ये जो राइटअप है ये KPMG का डॉक्यूमेंट है, है ना। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन्होंने कहा है कि does substantially all of the capacity of an asset mean 90%, है ना, कि, अ, substantially all of the economic benefit का मतलब क्या 90% कंजम्पशन से ही है क्या। तो जैसा कि आपको मैंने बताया था दोस्तों कि जो 2001 के बाद में हमारी जो IFRS सीरीज जो स्टार्ट होती है, है ना, कि जो पुराने IAS जो हैं वो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है और IFRS जो है इंटरनेशनल FINANCIALREPORTING स्टैंडर्ड है। तो IFRS जितने भी अब आजकल बन रहे हैं, डेवलप हो रहे हैं, ये सारे के सारे जॉइंट प्रोजेक्ट्स होते हैं। जॉइंट प्रोजेक्ट किस किस के?
जहाँ पे आपका अमेरिका का जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है और यूके का जो इंटरनेशनल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड है, मतलब US GAAP और IFRS बेसिकली मतलब जहाँ पे हो सकता है, मतलब जहाँ पे मैनेज किया जा सकता है, डिफरेंसेस जो है वो नहीं रखे जाते, साथ में ही स्टैंडर्ड जो है बनाए जाते हैं। तो जैसे मैं आपको बताता हूँ, US GAAP जो है वो more rule based accounting standards है। जैसे IFRS principle based accounting standard है, वैसे ही US GAAP जो है वो आपके रूल बेस्ड अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है, मतलब उनका एक लॉ होता है और उनके थ्रेशोल्ड को हमें फॉलो करना होता है, तो वो वहां के कंट्री की रिक्वायरमेंट होती है US GAAP की। तो US GAAP में ये 90% का थ्रेशोल्ड जो है ना वो दिया हुआ है, तो वहां पे डिसीजन 90% से होता है। लेकिन IFRS में ये आपको हमेशा से ही पता है, क्योंकि IFRS इन सब चीजों पे डिप्लोमेटिक रहता है, वो बिल्कुल भी कुछ भी ऐसी कोई थ्रेशोल्ड, ऐसे कोई लिमिट जो है वो बताता नहीं। समझ गए मेरी बात? तो देखिए क्या कहता है, not necessarily the new standard does not define substantially all in the context of the definition of a lease. तो इसकी कोई डेफिनेशन नहीं है। तो कहता है IFRS 16 like IAS 17 leases uses the same phrase in one of the criteria used by the lessor to determine lease classification, whether the present value of the lease payments including the residual value guaranteed by the lessee at a third party equals or exceeds substantially all of the fair value of the assets. तो दोस्तों ये जो तीन लाइन है, चिंता करने की कोई बात नहीं है, ये सारी की सारी तीनों लाइनें अब नहीं है स्टैंडर्ड में। और ये पहले थी कहां पर, अगर आप लोगों ने AS 19 पढ़ा था तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 19 है ना, तो AS 19 में यही होता था कि present value of minimum lease payment अगर फेयर वैल्यू के बराबर हो जाते थे तो उसे हम क्या कहते थे, इसे हम कहते थे कि ये आपका फाइनेंस लीज, ठीक है। तो अब ये substantially all of the fair value क्या है, क्या इसकी कोई लिमिट थी क्या? वहां पे भी, वहां पे भी ऐसा ही था सर, 90% को सब्सटैंशियल माने कि नहीं माने, 80 को माने कि नहीं माने। तो अब यहाँ पे बस वही बात है, अब ये इंटरप्रिटेशन वाली चीज हो जाती थी कि इसको अपने को सब्सटैंशियल मानना है या नहीं मानना। तो यहाँ पे कहता है देखिए, US GAAP allows the use of a threshold of 90% for substantially all. तो Substantially All का मतलब US GAAP ने तो कह दिया कि 90% का थ्रेशोल्ड आप लगाइए, but in our view although the 90% threshold may provide a useful reference point, it does not represent a bright line or automatic cutoff point under IFRS. अब ये समझ लीजिए दोस्तों कि ये जो इंपॉर्टेंट लाइन जो मैं आपको बता रहा हूं ना, यहाँ पे अपने मॉड्यूल में ये वाली बात नहीं दे रखी है, बट फिर भी मैं आपके साथ में ये शेयर कर देता हूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। बिकॉज 90% का अगर ये थ्रेशोल्ड हो गया तो सर 89.99, अगर रूल में लिख दिया 90% ही थ्रेशोल्ड है तो फिर 89.99 भी सब्सटैंशियल नहीं होगा, जबकि IFRS में 88 भी और 87 भी सब्सटैंशियल हो सकता है। तो सर अब अपन कैसे करेंगे इन सारी चीजों को, है ना, मतलब इनको बैलेंस में लेके कैसे आएंगे, कैसे पता चलेगा कि अपने को यहाँ पे इसको सब्सटैंशियल मानना है। तो इसके लिए एंटिटी को अपनी अकाउंटिंग पॉलिसी को डिफाइन करना पड़ेगा कि उनकी अकाउंटिंग पॉलिसी क्या है सब्सटैंशियल वर्ड को इंटरप्रिटेट करने की with respect to lease contract, और फिर जितने भी भविष्य में जितने भी लीज कॉन्ट्रैक्ट करे जाएंगे उनके ऊपर strict same accounting policy consistently apply करी जाएगी, चेंज नहीं कर सकते। फिर आप ऐसा नहीं कि एक कॉन्ट्रैक्ट में आपने 90% को सब्सटैंशियल काउंट कर लिया, दूसरे में 82 को कर लिया और तीसरे में 95 को कर लिया। इनकंसिस्टेंसी नहीं होनी चाहिए। एक सिंगल अकाउंटिंग पॉलिसी से आपका जो, अ, मॉडल है वो आगे बढ़ना चाहिए। तो ये मैंने आपको बताने की कोशिश करी कि ये 90% जो है नहीं होता है, है ना।